अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली आप लोगों का? उम्मीद है सब खैरियत से ही होंगे। तो आज का टॉपिक ज़रा थोड़ा सीरियस सा है, आ, बात करते हैं इसके बारे में। लेकिन बात करने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पचास परसेंट लोग ऐसे हैं वीडियो देखते हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो शुरू करते हैं। Scam calls तीन तरह की होती हैं, कैसी होती हैं ज़रा ये वीडियो देखें, आपको लग जाएगा पता।
Reported last year in Ontario. The first was phishing scams at two thousand seven hundred thirteen reports. Only a small fraction of frauds actually get reported, so the real number could be twenty times higher. Phishing is when scammers try to trick people into providing confidential information like credit cards by claiming to be a legitimate company. It's often done online or through a voice message, kind of like this one I got the other day.
Hello, U P S Express. You have a new package message.
Personal information scams were the second most reported. That's when a fraudster pretends to be from a bank, for example, and urgently asks you to verify things like your name, address, even your S I N number, which can lead to identity fraud. The third was extortion. There's lots of examples of this. One is when fraudsters tell people they have to pay a fee or they'll be deported. So how can you outsmart the scammer and protect yourself? One tip, be wary of any sort of a time crunch when someone is asking you for money.
If you're the person who's holding the
और अब ये दूसरी Video है, इससे भी आपको
James How can I help you?
Uh, where are you calling from?
अंदाज़ा हो जाएगा, ज़रा देखें।
I'm calling from Investigation Division of Canada Border Service.
Uh, which location?
Sorry?
Which location?
Ottawa.
Ottawa.
Yeah.
Okay, so uh, I'm getting a call saying that there's a bunch of drugs seized under my name.
Yeah, sure. Be- Because there are three cases uh, registered under your name, like drug trafficking, money laundering, and identity theft.
Really?
So can you just...
Oh, how much do I owe?
Sorry? Who are you? I am otherwise you.
Did I get this scam call? तो हाँ जी, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है, लेकिन ये कि मैं स्कैम से बच गई थी क्योंकि मेरे हस्बैंड घर नहीं थे और मैं कोई अपनी इन्फॉर्मेशन उनकी शेयरिंग के बगैर शेयर नहीं करती। तो मैंने उस स्कैमर को कहा कि मुझे तब कॉल करना जब मेरे हस्बैंड घर हों, लेकिन उसकी दोबारा कॉल नहीं आई। सो, वो अपने आप को बंदा डिक्लेयर करते हैं कि वो immigration border services से था। उसने आईडी भी शेयर की, उसने यहाँ तक के नंबर भी immigration की मीडिया का यूज़ करके मुझे कहता जाओ जाके देखो कि मीडिया पर वाली के नीचे ये नंबर आ रहा है या नहीं आ रहा? मैंने कहा नंबर तो आ रहा है। सो मैं थोड़ा सीरियस हो गई, लेकिन मैंने ट्रिकी प्ले कर लिया उसके साथ। उसने मुझे कहा कि वो तीन घंटे बाद मुझे कॉल करेगा, लेकिन ऐसी कोई कॉल नहीं आई और मैंने उसके साथ अपनी कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं शेयर की। सो आप लोग भी अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी के साथ ना शेयर करें, अपना सिन नंबर, अपना आईडी नंबर किसी को मत दें। और इवन that कि अगर आपको Scam Call आए और वो आपसे पैसे मांगें तो आपने उसको पैसे नहीं देने, आपने उसको रिपोर्ट करना है, क्योंकि immigration पे हम स्कैमर्स को रिपोर्ट भी कर सकते हैं, वहाँ पे ऑप्शन मेंशन किया हुआ है।
की वेबसाइट।
उसके डिटेल वीडियो अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं बता दूँगी, अदरवाइज़ जो मेरे पाकिस्तान के बहन भाई कनाडा आने वाले हैं ये उनके लिए वीडियो है कि वो यहाँ आके नए आने वाले और यहाँ पे रहने वाले वो लोग कैसे बच सकते हैं। ठीक है, यहीं पे मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ। सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें।